सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GPAdvice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो, आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अभी कुछ टाइम के अंदर class 10th के और class 12th के प्रैक्टिकल एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो गाइज बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि जो प्रैक्टिकल के मार्क्स है वो प्राइवेट स्कूल वाले अच्छे नंबर भेजते, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल वाले अच्छे नंबर नहीं भेजते। इसका आंसर मैं आपको आज की वीडियो में दूंगा, बट वीडियो की स्टार्टिंग के अंदर मैं आप सभी को class 10th के सारे बच्चों को एक न्यूज़ देना चाहूँगा कि हम हमारे दूसरे चैनल के ऊपर अभी कुछ दिनों के अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ लेकर आने वाले class 10th वाले बच्चों के लिए, जिसके अंदर हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए class 10th के। तो आप लोग जल्दी से हम कमेंट सेक्शन में लिंक दे रहे हैं जिस पे आप क्लिक करके उस चैनल को सब्सक्राइब करो, जिससे जैसे हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जारी करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अब बात करते हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम के जो मार्क्स होते हैं वो प्राइवेट में क्या अलग भेजे जाते हैं, मतलब प्राइवेट स्कूल में और गवर्नमेंट स्कूल में क्या अलग अलग भेजे जाते हैं। देखो यार, ऐसा कुछ भी नहीं है। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के सारे स्कूल के अंदर मार्क्स अच्छे ही भेजे जाते हैं, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो। गवर्नमेंट पे तो ज़्यादा प्रेशर होता है। गवर्नमेंट स्कूल के जितने रिजल्ट ख़राब होते हैं उतना ही जो बड़े अधिकारी है वो टीचर्स को बड़ा सुनाते हैं। प्राइवेट के अंदर कुछ नहीं बोला जाता, लेकिन गवर्नमेंट के अंदर जो गवर्नमेंट स्कूल के टीचर है उनको जवाब देना पड़ता है बड़े अधिकारियों को, मतलब जो उनके सुपीरियर, जो बड़े, जो एक तरीके से मिनिस्टर है, उनको आंसर करना पड़ता है जो स्कूल के टीचर होते हैं उन्हें। तो गवर्नमेंट के अंदर भी अच्छे नंबर भेजे जाते हैं, प्राइवेट में भी अच्छे नंबर भेजे जाते हैं। मैंने आपको सिंपल सा रीज़न बता दिया कि क्यों अच्छे नंबर भेजे जाते हैं, चाहे वो DAV है, चाहे वो DPS है, चाहे वो KVS, सभी के अंदर अच्छे नंबर जाते हैं। आप सिंपली स्टडीज़ करते रहो, मैं आपको कह रहा हूँ ना, भरोसा करो, आज से 6 महीने बाद में जब आपका रिजल्ट आएगा उस टाइम आपको सारी बातें समझ आ जाएगी। तो आज की हमारी इस वीडियो में इतना ही। बहुत जल्दी बोर्ड एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, तो फालतू चीज़ें सोचना बंद कर दो, बस पढ़ाई पे ध्यान दो। बाकी कोई भी हेल्प चाहिए तो मेरे कॉन्टैक्ट नंबर अवेलेबल है, मेरे से फ्री में कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपसे फिर मुलाकात करेंगे हमारी दूसरी वीडियो में, तब तक आप सभी को जय हिंद।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए, मार दीजिए। क्यों कष्ट हो रहा है आपको? अगर अच्छी लगी मार दीजिए।